तो आज का व्लोग रहगा दो दिन का जो है डे 35 और दे 36 का क्योंकि कल मेरे को टाइम नहीं मिला था व्लोग को अप्लोड करने के लिए तो उसके लिए मैं दोनों आज ही करती हूँ तो लेट्स केट स्टाटेड और आप लोग में बहुत सारा प्याद दिया मेरे व्लोग में और शॉर्ट वीडियो में तो ऐसे ही आपका प्यार मेरे चैनल पे बढ़का रखो और लाइक करो सब्सक्राइब करो कमेंट का निकले मत बुलो गाईज आप लोग का बहुत सारा कम बढ़का बढ़का रखो और और इंस्साग्राम आईडी पे और स्नापचाट आईडी पे फेस्बूक आईडी पे तो आपका प्यार ऐसे ही रखो गाईज मेरे चैनल पे तो इसको मैं इधर ट्रीच दे रहे हूं हाने के लिए जो कि इधर बलस्यों कियो तो उसको दिए द और इसको बहुत पसंद है इसको यह सुबह सुबह लगता है खाने के ले फिर उन लोग अच्छे से उन लोग फोरा टाइम सूरते है अभी हम लोग बलस्यों को खाना दे रहे है चिकन और राइस उसका फेवरेट और टाइम इट आप मश्रूम को दो के रखे है और हम आप टे थाटी फाइव का फास खोल रहे है तो यह है औरेंज फिर यह मश्रूम सॉर्टर फूपानी यह है रबरी यह है मसमेलन यह है चोले पटोरे और मैची क्या चार आजाओ गाइस फास खोलने में दूआ में मेरे को याद करो कि मेरा पूरा फार जो है वो कम्पीट हो जाएगा 40 डेस क्योंकि तब यह थोड़ा डाउन होते जा रहा है जब तक दिन नजी का रहा है तो मुझे दूआ भे रखना कि मेरा फार जो है 40 डेस का वो अच्छे से जाएगा अब हम लोग लिख के जा रहे है ब्लश को नीचे वोग की बेर क्यूपी और आपको आपको ब्लश को खाना जो है एग और राइस क्योंकि उसको बहुत अच्छा लगता है एग और राइस अच्छे से खाती हो झाल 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 तो आज मैं बहुत कुछ शेर करने वाली हूँ तो मेरा 27 साल का जो जर्णी रहा है अभी तक और मुझे बहुत सारा डीम्स हाते हैं इंस्टा आईडी पे इस नाप्चाट आईडी पे कि आप कहा से बिलॉंग करते हैं आपका पैदाश की दसे हैं आपने कॉलिज की दसे किया है और आपका प्रफेशनल का काम क्या है आप क्या करते हो तो आज पूरा ये वीडियो उस पे ही रहएगा तो मेरा पैदाश हो गए था मुंबाई में अगर आपको पता है M.I.D.C. अंदेरी इस में है तो उदर मेरा पैदाईश है और मेरा जनम का डेट है 9 जैनवरी 1997 तो मैं सहताई साल की हूँ और मैं फैमिली में जब मैं छोटी थी तो मेरे माबाब को तीन बच्चे थे तो हम लोग तीन बेटी थे तो मेरी बड़ी बेट का नाम है मैरी मैं दूसरी नमबर ही और तीसरी नमबर बेट है सिमरिन तो हम लोग जब छोटे थे हम लोग को एचली कोट दिये मेरे माबाब में क्योंकि हम लोग इतना अमीन ने थे तो मेरे माबाब इतने संबल नहीं सकते थे तीन बच्चे को तो उन लोग भी जल्दी गुज़र गए थे तो मैं जब तीन साल की तीम मैंने को मेरे आंटी और अंकल ने गोड लिये थे, तो मेरे अंकल जो थे, वो महीं के रहने वाले थे, और अगर आपको पता है, पिश्रमेंड कॉलिनी, जो महीं चर्च के पीछे है, कॉलिनी, धूदर के थे, और मेरे ममी को जो थे, उनको बच्चे ने थे, मेरे पपा को अचली ये दूसरा शादी पहले शादी में छार बच्चे थे, और पहले वीवी जो थे, गोवा में गुजर गई थी, तो चारो बच्चे उनको इसाथ ही रहते थे, बढ़ ममी को बच्चा ने था, तो उसके लिए उनको एक बच्चा चेहता, तो उनको आपको गोड लिया फिर, तो मेरे रियल पपा जल्दी गुजर गए थे क्योंकि उनको लिवर प्रॉब्लम था और बहुत पीते थे और जैसा आपको पता है कि इस जुन वाले लोग जो लड़के लोग रहते हैं लोग बहुत पीते हैं तो उसके लिए और टाइम पे मेरे पापा गुजर गए थे बहुत पहले ही और मेरी म मामा के साथ रहते थे क्योंकि उनके भी चार पच्चे थे पर वन लोग हमेशा उसको संबालते थे तो मैं और मेरी चोटी बेंच जो थे हम लोग एक ही स्कूल में पढ़ते थे पर जब मैं छोटी थी तो मुझे पता नहीं था कि वो मेरी रियल बेंच है पर हम लोग को इं का बॉन पर हम लोग को पता नहीं था कि हम लोग दोनों सगे पैन हैं तो ऐसी हम लोग का दिन गुजर गए फिर मैं बड़ी होते गई फिर मैं जब 11 वी कर रही थी तो तभी मेरे पपा जो थे और रिटाइट लिये तो जब मैं छोटी थी तभी मेरा स्कूल बहुत बतल ग को बड़े कंपणी में काम कते थे और टाइम पे रूसल फार्मसिकल बहुत बड़ा कंपणी था बेलापूर में तो मैं बोल सकती फार्मी प्रॉब्लम्स थे क्योंकि जैसे मैंने बताया था कि मेरे पपा का दो शादी हो गयते और पहली बेवी जो थी ओगोवा में बुज करती ही रहे तो मेरा नुसरी से लेके थी सी तक मैं कनो सा कॉन्वेंट में पड़ती थी जो मायीं वैस में है स्ट मायकेल चर्च के पीछे फिर तीसरी से लेके चटी तक हम लोग परिया शिफट गए तो मैं आदी तो संच जोजप्स स्कूल जो सेंटी चर्च के सामने इं फिर उसके बाद हम लोग मीरा रोड शिफ्ट किये, तो मेरा च्छतीर से लेके आटवी तक मेरा मीरा रोड स्कूल में था, जो है सेंट टॉमस स्कूल, फिर हम लोग वापस से बैंडरा वेस में आगे थे, तो मेरा आटवी से लेके दसवी तक पॉस्टलिक आफ कामल स्कूल में रहा है, जो सेंट अंडूस चोच के बाजू में ही है, फिर मेरा बारावी जो था मैंने सेंट अंडूस कॉलेज से किया था, पर मैं लेक्छर्स को ए तो हमेशा फैमली का ही सुनती थी, तो जो फैमली बोलते थे, ओई ओग करती थी, उदर से फिर मेरे को बहुत सारा प्राव्म्स आते गए, क्योंकि मैं गोदलुई बेटी हूँ, तो मुझे हमेशा ओई नाम और फिर उदर से फाइनेशल प्राव्म्स चालो हो गए थे, फ हमाई है, ओ टाइम पे वेच केकशॉप था और श्रीनाजी केकशॉप, तो उदर मैं आठ बजे जाती थी सुबे और फिर रात को दस बजे उदर से शुटती थी, तो छुटने के बाद फिर आके मेरा पढ़ाई जो था, ओ मैं करती थी रात को बैट के, तो मैं रात को दो तो मैं पढ़ायी त्लक मैं पढ़ायी करती थी और अमारी प्लश हो यह उराता है, शाम के टाइम पे और इसका पक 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 चालू है, नन्यू, यघरी को दाऊं ह Bene, अल्याऩ तो लकी वाकी शॉट kau jo वोकी वोकी ननो ? वोकी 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 ? वोकी वोकी ? वो मैं गड़ तेल गईस प्लीस सब्सक्राइब लाइब लाइब शेयर और अजानेल नो बलाशु अपि हम लोग देरे बलाश को खाना क्यों कि वोग नहीं सर्थी है अबन एट वाश। और इधर हमारा बटर चिकन जो है और रहे ही बोल है इधर हमने लोग पराठा को सीख रहे लोग खोल रहे डे टर्टीस का फास जो है फ्रूट्स, मेशमेलें, पानी, गुलाब, चाम्यों फिर यह है बटर चिकन का क्रेवी, चिकन एग्स, यह निए चिकन रोल फिर यह है चिकन कबाब पराठा को तो आजाओ गाइस खाना खाने के लिए और मुझे दूआ में रखो गाइस कि मेरा फास जो है वो पूरा 40 दिन का कंप्रीड हो जाए जल्दे से कि टबेट थोड़ा डाउन होते जा रहा है क्योंकि अब यह दिन नसीक आ रहे तो डबेट दोरा डाउन होता जा रहा है तो आप लोग मुझे दूआ में लखो सब लोग तो आजाओ गाइस खाना खाने के लिए और स्कूल के टाइम से मैं हमेशा टॉप परफॉर्मस थी मतलब मैं हमेशा हाइ मार्क्स लेके आती थी मेरे एक्जामस में और हमेशा लोग बोलते थे कि आपकी बेटी बहुत अच्छा करेगी लाइफ में पर एक बोलते हैं नजर लगती है एक बच्चे को तो जब मैं क्यारवी थी तो मेरा बोड एक्जामस थे तो उस दहीं मेरा पपा जो थे बहुत सीरस हो गय थे और फिर मुझे एक्जाम करने के लिए मैं गई थी और फिर आ गई और फिर उस दहीं हम लोगा चगरा था गर मैं कि ममी बोल रहे, पपा हॉस्पिटल में है और तू बोड एक्जाम के लिए जा रहे मैंने बोला पपा तो हॉस्पटल है मैं है पर मैं देखने के लिए ही जाएगी न पर्ट मेरा एक्जैम्स भी इंपॉर्टन है वो मेरा करियर के जिंदेगी का सवाल है तो उसके बाद फिर फूर से प्रॉब्लम स्टार्ट हो गए थे उने के लिए तो मुमी हमेशा जो था ओ हो फामिली का ही सुनती थी जो फामिली बोते थे वो ही ओ करती थी हमेशा ओ अपने भाई के घर पे रहती थी भाई की बेटी लोग के साथ उन लोग हमेशा डिसकर्स करते थे और फिर ममी आंके हम लोग को परेशान करती थी बार बार मतलब हमेशा पैसा मांगने का काम था चारो बच्चे में क्योंकि हुम एवा कि पहली बीवी के नाम पे थे तो उसके लिए हम लोगों को बाठना पड़ा है चारों बच्चे पाइस में उसमें भी बहुत सारा प्रॉब्रम आंग अगया था प्यूंकि मम्मी जो थी सोते ली थी तो उनको नहीं देने का था उनका शेर बचे लोग को तो उसके लिए भी बहुत सारा प्रॉब्रम हो गया था जब मैं श्रीना जी केक शॉप में थी तभी मैं 15 साल की थी ओ टाइम पे उन लोग को गरज था लोगों का क्योंकि ओनाया केक शॉप था उसके मेरी ममी आके लेके मैने का पगार जो था ओ लेके जाती थी पूरा पगार मेरे को एक रुपया का नहीं था वैसे दिन घुजर गए एक साल हो गया पूरा एक साल का पगार मेरी ममी लेके जाती थी और मेरे को एक हिसाप नहीं मिलता था ओ टाइम पे फिर एक आंकल था मेरा तो नुक ने बोला था ममी को कि अच्छा काम है इंटरनाशनल एइपोर्ट नया खुला है तो आपकी बेटी को जॉब मिलेगा उदर और अच्छा सालरी भी है तो मेरी ममी ने बोला मैं करदे गई थी ओशाम को तो ममी फिरको अच्छा काम मिला है एएपोर्ट पर और ओर ताइम पर मैं भी खुश हो गई थी क्यूंकि मुझे एपोर्ट का काम ही चीहता मुझे एविशन में खुशना चीहताurar ओर ताइम पर मेरे कडियाक कि विए तो चुश हो गई थी तो नेक्स दे फिर मैं गएती कली जो था ओफिस उदर में गई थी इंटिव्यू देने के लिए और उसी दिन में पास भी हो गई हाय किया मुझे मेरे सब पेपर वर्क्स भी किये थे मेरे इनिफर्म से लाय उसी दिन एक ही दिन में और नेक्स दे मेरे को जॉइनिंग का भी दिया था तो ओ टाइम पर मैं कर और मेरे को doen एपोर्ट पे भी मैंने दो साल काम किय है थो चे मेने होगया था मैने मेरे बॉस को ब मुझे अपने अभी तक पगार नी दिया है मुझे तो बस ने बोला छे मेने होगय है पर मैंने हन मेना आपके ममी को पैसा दिया है तो मुझे ही पता नी चला कैंकि म calling hom कर तो मैं बहुत इनोसिन थी ओर टाइम पे तो मैं गई थी गर पे और पूची ममी को तो ममी ने बोला कि तू अभी तालग छोटी है तेरे को तू क्या करेगी पैसे का तो उसके लिए हम लोग रखेंगे जब तू बढ़ी हो जाएगी 18 साल की अभी हम लोग पूरा पैसा तेरे को देंगे पड़ाई के लिए तो मैंने सोचा ठीक है मेरी ममी है तो कुछ अच्छा ही करेगी तो ऐसे ही मैंने दो साल निकाल गया है मुझे एक पैसा नहीं दे अमनों के फिर उसके बाद फिर एपोर्ट पे जो टेरेरिस एटैक हो गया था फिर उसके बाद मैं काम गई थी जो है साइटेल चांदेली अंदेरी इस में है साकिना का केवा उदर मैं 2016 से काम पे लग गयी है थी कस्रम सर्विस का काम फिर उदर से फिर मैं अच्छे से काम के मुझे प्रोमोशन मिला एक साल में मेरे परफॉर्मेंस पे बहुत अच्छा चल रहा था मेरा सब कु है मेरे पैसा तो मैं हमेशा मेरे पपा को रिस्पेक करती थी तो जबी भी मेरा पहला पगर आता था या कुछ भी मैने का पगर पहले मेरे पपा के हातों में आता था तो मेरा पपा और मेरा बहुत बॉन अच्छा था पहले से ही क्योंकि मैं छोटी बेटी थी घर की और मु एक आवाज पर उनका सुनती थी हमेशा तो पपा मुझे बहुत चाते थे और मैंने हमेशा अच्छा ही किया मेरे माबाग को कुछ भी रहा है मेरे स्कूल के टाइम पर मुझे एक दस रुपया मिलता था सिर्फ ट्राविल करने के लिए बस के लिए तो वी मैं बचा के जाती थी मैं मौन मेरी से लेके हम लोग मौन मेरी में रहते थे ओर टाइम पर तो मौन मेरी से लेके सेन हंडूर्स तलक अगर आपको पता है डिस्टिंस उतना में चलती थी रोज स्कूल जाने के लिए और स्कूल से गर पे जाने के लिए क्योंकि वो पाच पाच रुपय जो बस बड़े रहा है तो उन्हों को सप्राइज देती थी, मैं केक लेके आती थी, उन्हों को गिफ्ट देती थी, वैसे मेरे दिन गए हैं, मैंने हमेशा अपने बारे में कभी नहीं सोचा था, मैंने हमेशा मेरे माबब के बारे में सोचा था, हमेशा उन्हों को खुशा ही, मैंने अपनी खुशी का कभी परवा नहीं किया पर उनलों का खुशी पहला देखा था क्यूंकि मेरे पपा के चार पच्चे थे पर उनलों कभी ऐसे celebration कभी किये नहीं थे पपा के बड़े के लिए या कुछ भी उनलों चुटी पर जाते थे पर पपा को कभी लेके ही नहीं गये उनलों खुश पपा को बोते थे कि हम लोग इदर उदर जाते है चुटी के लिए पर पपा के चारों बच्चे चुटी पर जाते थे उन्हों को सब कुछ दिया था पैसा जो भी प्रॉपटी का पैसा मिला था सब कुछ दिया था वी आरेस का पैसा मिला था पपा को ओभी भाटा उन्हों के बीच में तो उन्हों को एक एक घर दिया है पपा ने और बेटी को चार लाग दिया था ओ टाइम पे पर कभी उन्हों पपा को संभालाई नहीं है और उन लोग ने कभी पपा को छुटी पे लेके ने गए थे तो ओ टाइम पे मैं साइटेल में काम करती थी और प्रसेस था हाइट का होटेल तो उदर में हाइट होटेल के लिए रेज़वेशन करती थी तो हम लोग को साल का 12 मैने का छुटी मिलत था फ्री नाइट्स थी तो ओ टाइम से चार साल में उदर काम किये तो मुझे हर दो-दो मैने में छुटी मिलता था जाने के लिए मतलब पुने गोवा डैली डॉमेस्टिक प्लेस तो मैं पपा को हमेशा लेके जाते थी मेरे ट्रिप्स पर पुने के ट्रिप्स पर पहला मैंने पपा को फ्लाइट से लेके गई थी गोवा ओ टाइम पे ओ टाइम पे पपा बहुत खुश हो गए थे क्योंकि उनका एक हिचा था कि ओ फ्लाइट में एक टाइम बेटेंगे पर कभी उनके बच्चे ने को सपना पूरा नहीं किया उनका तो एक छोटी सी बेटी उनक का सपना पूरा किया तो दोनों को मैं देखे गई थी फ्लाइट के तुरू से बहुत और उनको बहुत मज़े किये ओ छुटी में वैसे हम लोगों का छुटी रहा है अब हम लोग नश को लिखे जा रहे है वाक के लिए नीचे उसका टाइम हो गया है और लिफ के लिए जन्तेद के लिए नश की चाहते है उने को माईट इसकी आप जाएट्य हूत पारशि च्पादारे को भी रहने के लिए त 쪽 रहे है तो मेरा ओल दूल जादाता टाब हमेशा कूमती ही रहता था तो एक पोलते है मिल्चा अ कि च्टीपर रहता है। मेरा उनलों का खेलने के दिन ते थे पड़ उट टाइम पर मैं काम पर जाती थी ற्ट आप मैंने कभी कंप्लीन ने किया कि मेरी जिंदेगी ऐसा sónप बन गया मैं खुशी से मेरी जिंदव की घुजाती थी और किसको मैंने बताया भीनी आज तक इतने सालों में 27 साल जो हो गया मेरे परिवाल में किसको पता नहीं है मैं कौन से टाइम से गुजर गई हूँ बट मेरे हमेशा एक हसी हमेशा आती है मेरे चेहरे पे अगर आप कभी भी मुझे देखेंगे तो एक उदासपन नहीं रहत है मेरे चेहरे पे तो मेरा जो बच्पन था वो बहुत बुरा था क्योंकि मैं हमेशा काम ही करती थी घर का काम जब मैं स्कूल में थी तो मेरे को बहुत सारा जिम्मतारी थे घर का समय करते तक एक टिरी दोनने भी में शारेन नुदास करते इधा साल की थी तबी से में मॉइल्इन करती थी मैंने इम्माच मॉड़लिंग से कोर्स लिये थे जू जू में है ऐ ऑफिस तो उदर से मेंने कोर्स भी किया है एक्टिंग का कोर्स फिर उसके बात म workflow in wd को तो फिर परिवार के वज़े से ओ भी मेरा छूटा तो बहुत सारा सपना जो है दूरा ही रहेगा है मेरे तो जब मैं छोटी थी मेरा एक सपना था एरोस्टिस बने का क्योंकि हम लोग के गड़ में ज्यादा लड़की लोग जो थे ओ एवेशिंग में ही इंडिस्ट्री में ही थे तो उसके लिए मुझे भी सपना था कि मैं भी अपना पूरा वर्ल्ड गुमूँ फ्लाइट से फ्र मैं मेरा एवेशिंग का ट्रेनिंग करेगी पर पैसे के वज़े से मैंने किया ही नहीं फिर उसके बाद मैंने इंट्रीव्यूस दिये अलग-अलग एरलाइन्स में इंडिगो एरलाइन्स में जैट एवेज, स्पाइज, गोए मैं सब पास होती थी पर लास राउंड जो र तो ओ टाइम पर हम लोग के पास इतना पैसे नहीं थे क्योंकि डाड रेटायमेंट में थे और उसके बाद उन्लोक ने पैसा भी बाटा तो कुछ पैसा नहीं था डाड के पास तो हम लोग कैसे भी दिन गुज़रते थे और फिर मेरा जो ट्रेनिंग का सपना था एवेशि ग्राउड स्टाफ के लिए एक साल का मैंने ट्रेनिंग दिया था फिर उसके बाद मैंने इंडिवू में इंटिव्यू दिया था और ओर टाइम पर मैं पास भी हो गए थी और ओर टाइम पर फ्री ट्रेनिंग था एवेशिन के ताइम इंडिय को खिले तो मेरे को ओफर ले बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया था क्योंकि ममी को राजी नहीं थी मेरे को बेजने के लिए तो जिस दिन मेरा ओफर लेटर आया था इंडिको हेलाइन से और मेरा ओटैम पर पासपोर्ट भी बना था मेरे डारी ने किया था तो उस दिन ही मैं गड़ पे ने थी मैं काम पे गई थी तबी मैं साइटर में काम कर दी थी तो मुझे आचली मेल आया था कि आपका ओफर लेटर जो है ओ डेलेवरियों गैगर पे तो मैं बहुत खुश हो गए थी कि चलो मेरा सपना जो है ओ पूरा हो रहा है तो मैं बहुत जो रहे थी कि मैं कब गड़ पहुचेगी, कब मेरा ओफर देगी थी, पर तन जब तक मैं गड़ पहुची, ओ टाइम पर मेरा ओफर लेटर जो था ममी ने फार के रखा था, मेरा पासपोर्ट जो था, ओ भी फार के रखा था, ये सिर्फ फामली के वज़े से उसने किया है, कि मेरा कडेवार, करीयर जो था, वो बर्बाद होने के लिए, क्योई कि मैं हमेशा जो भी रही हूँ, मेरा बैस देती हूँ, पर परमेंसमें, और जो भी काम किये आज तक, मैं हमेशा अच्छा ही कर दी हूँ, तो उननों को नो देखने के लिए नहीं हो गया था क्योंकि अमनों के बच्चे लोग एवेशन में थे और फिर मैं एक एडॉप्टेट बच्ची हूँ तो मुझे हमेशा ओई नाम से बुला गया है मेरे फैमली में तो किदर भी वे जाते थी या कुछ भी प्रॉब्लम्स होते थे गड़ पे या कुछ तो मुमी पपा हमेशा ओई नाम का टाइग लेके जो मेरी बच्ची जो है एडॉप्टेट है कुछ फीज कम करो तो मैं ऐसी हमेशा जो भी साल रहा है ओई टाइग के नाम से मैं पैचान गई हूँ अभी तब मैं आयी दिती गर पे देखनी के लिए मेरा ओफर से लट Careful मैंने देखा कि एनवलोग जो है ओफार के रखा है मेरा पासपोर जो है और वरख रहा है तो मैने ममी को कूछा है क्यूं किया ये तो ममी बोल रहे हैं नहीं हम लोग तू अकेली बेटी है हम लोग के लिए तू चाहिए कुछ होएगा तो हम लोग क्या करेंगे तो ओ टाइम पे मैंने भी सोचा कि हां माबाग बोल रहे हैं तो ठीक है माबाग अच्छे के लिए ही बोलता है तो फिर ओस अपना मेरा अदूरा ही रहा हो टाइम पे तो फिर उसके बाद फिर आया बहुत प्रॉब्लमिस आ गए थे फामिली के वज़े से क्योंकि मैं हमेशा किला थी जाते थी तो हमेशा चुचा बैठती थी ओ टाइम पे मैं ज्यादा भात भी नहीं करती थी किसी से और मैं बहुत शांत लड़की थी ओ टाइम पे तो कोई भी कुछ बोलता था तो मैं इदर से सुनती थी इदर से निकालती थी मैंने कभी दिल अगर मेरे दिल में भी लग गया है तो मैं अंधर ही रख दी मेरे किसको भुछ बोला ही ने मेंने क्योंकि मुझे पता था कि मुझे हमेशा ये एक ताइम डेगा कि तु एडॉप्टेट है तु ये ने कर सकती है तो ने कर सकती है तो हम लोग आचली देखते हैं कि निकाहों में होता है ऐसा कि बेटी कुछ ने करने का क्योंकि उन लोग पराई करकी है एक ना तो एक दिन उन लोग ससुराल चाहेंगे तो क्या फाइदा इतना पड़ के काम करने का पर कि यह एक modern family में हो गया हम लोग एक modern family को बिलोंग करते और यह मेरे करती ही हो गया है मेरे साथ तो मैं हमेशा सोचती थी यह मेरे साथ ही क्यों होता है तो ओ टाइम से मैं depression में गई थी क्योंकि हर कुछ मैं चाहती थी करने के लिए मेरे करिया में या मेरे जिंदगी में मैं ओ कुछ कभी ही आई नहीं है अगर aviation के बाद करती हूँ तो वो सपना आदूरा है अगर मॉडलिंग के खाप देखती थी तो वो सपना भी आदूरा है तो एक टाइम आया था कि मैंने सपना देखने के लिए छोड़ दिया मैंने ऐसे ही जिन्दिगी गुजार गई मेरा जो साइटिन में काम करती थी मैं उदर एचली हम लोग का क्योंकि मुझे ऐसा ताइम आ गया था कि मुझे गड़ पे ही नहीं जाना है क्योंकि गड़ पे जाओ तो इसका बाते सुनों उसका बाते सुनों तो मैं परिशान बहुत हो गए थी ओ तो मैं ऑफिस में ही रहती थी और हम लोग के ऑफिस में एक बंकर रूम था तो उदर बहुत सारे बैट्स थे तो अगर कोई बिमार होता है तो उनों जाके उदर रेस करते थे पर मैं 17-18 गंटा काम करती थी फिर उदर जाके मैं थोरा टाइम रेस करती थी चार गंटा या पाच गंटा और फिर वाबस मैं काम पे जाती थी उदर से तो ऐसा मेरे जिंदगी हो फिर एक दिन आती थी खपड़ा लेके जाती थी फिर वाश्रूम में मेरे ओफिस के वाश्रूम में ही चेंज करती थी वापस काम पे तो एक बार एक लड़की मेरे ओफिस में ही काम करती थी उसने देखा कि उसने मुझे पूचा कि जानस तो गर पे क्यों नहीं जाती है मै मैंने हमेशा देखा तो इधर बंकरूं में सोती है चार या पच घंटा और फिर वापस शिफ पे आती है किया है प्रोब्लम तो मैंने बोला ऐसा कुछ नहीं है कि थोड़ा ट्रावलिंग दूर टाइम से मैंने एक फोकस लिया था मेरे काम के लिए मैं मैंने मेरा जो टारगे मां यह दिज्च रिखते हैं कि जैनस तो इतना काम क्यों करती है क्या प्रॉब्लम है करका फाइनेनचल प्रॉब्लम है बोलो हम fragments् कुछ लोन मदद या के ऐसी याफ यह कुछ सकते आपके लिए तो मैं हमेशा किसको कुछ बोला ही नहीं है इने किसे बोला है कि मुझे काम क करने के लिए बहुत अच्छा लगदा है उसके लिए मैं इतना काम करते हूं तो बहुत सादा ऑव stripes मैंने कमाल लिया था और उटoritm भी वहुत खुछ मैंने खरी दा भी उसके आपहु हम लोग ईष्टिरीन लोग है तो बहुत पसंद खाल लोग उत्रद कर दो directly शेड बनाया था, फिर पड़ा चेंड किया था मैंने फिर बैंगेल्स किया था, ब्रेसलिट रिंग्ज तो मेरा सब पैसा जो ओवर्टाइम का ऊपर का पैसा आता था तो टाइम पे मैंने वोल बनाया था तो मैं ऑफिस तो मैं ने रख सकती थी तो मैं घड़ पे रखती थी मेरे लोकर में तो एक टाइम में काम पे गई थी फिर मैं गई थी घड़ पे मेरे कपराल लाने के लिए तो मैंने सोचा था कि आज मैं नया चेंड डालती हूं क्रिस्मस का दिन था तो उसके लिए मैंने सो मैंने लोकोर खोला तो देखा तो चेइन नहीं है तो मैने ममी को पूछा कि मेरा चेंड किधर हैchlag मैंने लोकोर डला का तो गोल रहीं अज्या के पता नहीं कॉल3 के गयांत अब है घर में से हम लोग सिर्ट व क्यों हैं तो पॉल लेके जाए सकता है तो मैं बहुत शौक हो गए थी क्योंकि ओ टाइम पर मैंने अपना खुद के लिए कुछ नहीं किया था पर मैंने गोल में इंवेस्ट किया था सोचा कि मैं कुछ अच्छा करी कि मेरे लिए बाद में काम आयता जब शादी होएंगे क्योंकि मुझे हालाद पता था मेरे घर के लिए कि मेरे माबाप को कुछ शादी का कोई खर्चा नहीं उपाएंगे तो इसके लिए मैंने खुद से ही कुछ गोल खरीदा था कि बाद में काम आएगा फिर मैं परिशन हो गई थी पर मैंने किसको कुछ नहीं बोला था कि मेरा चेंड गुमो क्या मैंने सोचा ठीक है करवालाई रहेगा क्योंकि हम लोग सिफ मुमी और पपा हो तो पपा हमेशा बहुत अच्छे थे और पपा का जरूद भी नहीं था कि यो चेंड गुमा सकता है और आते तो जाते लोग ममी के ही रिष्टेदार थे तो मैंने सोचा अभी किसको क्या बोलू और किस पर इंजम भी डालू तो मैंने ऐसे ही बात को निकल दिया है मैं काम पे जाती थी फिर मेरे को इतना डिप्रेशन हो गया था ओ टाइम पे क्योंकि मैंने हमेशा अच्छा ही सोचा था हर किसी का जो भी मेरे साथ हो गया था मैंने सब भूला दिया और ममी को बहुत सारा प्यार दिया था जबी भी उसको पैसा चेय था मैं बेख रिती मैं काम पे ही रहती थी जादा टाइम तो उसके बाद फिर कि लोग क्यों ऐसे करते हैं, एक घर में एक लड़की है, वो अच्छी है, उसके मापाप भी अच्छे है, तो एक घर को क्यों बर्बाद करने का ऐसा, सुफ पैसे के लिए या प्रॉप्राइब करते हैं, वैसे भी मैंने बोर्ट टाइम मेरे सामी में मदद किये, क्योंकि मेर ममी की छोटी बेंड जो थी, उमबन मेरी में रहती थी, तो उनका सिक्वेशन थोड़ा अच्छा नहीं था हो टाइथे, तो उन लोग के बच्छे को कप रहा, पैसा, जो भी था, मैं जो भी कर सकती थी होता है, मैं करती थी, तो ममी हमेशा बोती थी, उसको इतना जरूरत ह मैं दिये है, पैसे, मैंने पूछा भी नहीं, किस के लिए, क्यों है, मैंने हमेशा आग बंद करके दिये है, क्योंकि मैं ममी पे विश्वास खाती थी, और फिर मुझे हमेशा टायर मुलाएं कि वो एडॉप्टेड है, कि इधर भी जाती थी, हम लोग बोलते थे, हाँ, य ऐसी जिन्दी बिती गई है, फिर मैं एको टाइफर हो गया था, 2021 में, तो ओर टाइम पे बहुत सीरिस हो गया था, क्योंकि मुझे भुका रहा था और सर्थी, तो मैंने सोचा था वाइरल रहेगा, बट मुझे ही नहीं पता था कि मुझे टाइफर हो गया था, और ओर तो मुझे ऑफिस में ही मैं केगे गई थी, बेयोश, तो मुझे हॉस्पिटल लेके गए थे, और फिर मेरे टेस्ट किया, टेस्ट में पता चला कि लास्ट टाइफर था, ओर टाइम पे भी मेरा जिन्दीगी जो था, ओर बदल गया, मैं दो मैने हॉस्पिटल में थी, मुम उसको पता चलेगा जिन्दीगी क्या है, तो मैं दो मैने हॉस्पिटल में थी, और फेस करती थी मेरा हाल प्रॉब्लम अकेल, तो टाइफर ने मेरा जिन्दीगी पूरा चेंज किये, क्योंकि ओ टाइम पे मैं बहुत अच्छे दिखती थी, और फिर क्या पता किसका नजर लग गया मुझे या कुछ, तो मुझे एक हीमो थेरपी करना पड़ा, क्योंकि मेरा जो टाइफर था, और पूरा लास्टेज पे था, मैंने बहुत रूखा था, और मुझे पता नहीं था कि मुझे टाइफर हो गया था, तो दो मैने मैं हॉस्पिटलाइज थी हॉस्पिट मैं था, मैं था, और होगो को समाल किया है, और टाइम पर किसका जरूर थी मूझे, तो म novels नहीं थी मेरे साथ , but मैंने किसको नहीं बॉला थाute, ममी को भी कभी भी फोन करके बूला नहीं कि मुझे जरूर था आपकी या कुछ, मैं सिस्टर्स के साथ बात करती था, श्याद् पूरा तकलू किया था एक cancer patient के जैसा हो टाइम पे भी मेरा जिन्दीगी जो था पूरा चेंज हो गया था क्यूंकि cancer patient को पता है उनका तकलीफ क्या होता है injections कितने painful होते हैं मेरे मेरे पपा आते थे उनको दूख लगता था कि मैं इतना क्यों तर तरप पुरियू पर मुझे पताता मेरा जिन्दीकल का पेंट गया है और ओर टाइम पे भी मैं depression में थी पर इतना नहीं था उसके बाद फिर जादा हो गया टाइपट के बाद क्योंकि थीदर भी में जाती थी तो लोग पुछते थे क्या हो गया मैं cancer हो गया एक ही ओवर था cancer तो मेरा chemotherapy जो था हो गया था फिर डॉक्टर ने बोला था कि 15 दिन पूरा बेड्रेस लगेगा आपको क्योंकि ओ टाइम पर मैं calls लेती थी customer service में थी तो मेरे एक यह जिंदीगी पूरा बदल पर था ओ टाइम पर क्योंकि मैं 17-18 गंटा काम करती थी तो वो workflow मेरे अंदर में ही रह गया था और फिर मुझे बहुत लगा कि मैं काम पर नहीं जा सकती ह पर ही थी फिर ओर टाइम पर भी कोई family के थू से कोई नहीं आया था देखने के लिए इतना पता चला कि मेरा थेमर chemotherapy हो गया था वो सब कुछ बट मैंने हमेशा किसका बुरा है नहीं सोचा तो मैं गर पर ही थी और ओर टाइम से मैं और depression में चले गए थी क्योंकि मेरे को एक आदत हो गया था कि पूरा दिन और रात काम करने का तो नहीं मिल रहा था करने के लिए तो मैं पूरा दिन गोली लेके सो जाती थी और ऐसा गोली भी नहीं एक या दो मैं 60-70 tablets लेती थी ओ टाइम पर योकि मेरा depression जो था बहुत बढ़ गया था ओ टाइम पर लेविल बहुत दिन और रात ऐसे ही सोने में ही गुजर गाता 15 दिन फिर मुझे डॉक्टर से अपरो मिला कि आप काम पे जा सकते हैं तो मैं बहुत खुश हो गई थी पर depression इतना बढ़ गया था ओ लेवल पर कि मेरा जिंदीगी पूरा दवाई पर ही रह गया था क्योंकि 60-70 tablets a day मतलब आदत होती एक ड्रग्स के जैसा होता है अगर आप नहीं लेओ तो आपका दिन अतमीज होए चाहेगा तो वैसे ही तीन मैने घुजर गए फिर चौते मैने में जून मुझे बरबर तारिक भी याद है 18 जून 2021 को हम लोग डाड को लेके गए थे हॉस्पिटल क्योंकि उनको साइलेंट अटैक हो गया था तो मैं अचली मेरा रोड आई थी ओ टाइम पे और मुझे पता नहीं चला तो जब मैं गर पे पहुची तो पता चला कि डाड को साइलेंट अटैक नहीं आया था तो वो तो पूरा वियोश्य थे बैट पे तो हम लोग ऐसी डाइरेक होली फाम है क्योंकि ओ टैम पे पैसा आपको पता है लोग डाउन चल रहा था तो लोक में बोला था कि बैट कुल है अगर आपको एमेजेंसी में आना है चेक अप के लिए तो आप आज सबते है पेशन के साथ तो वैसे ही हैं अबिलीन्स हम लोक में बुलाया और डैरी को लेके गए तो उदर लेके गए थे फिर उनुक ने बोला था कि कोविड हो जा था बट डैरी का सिवेशन कोविड का नहीं था क्योंकि बहुत दिनों से ओ अच्छे हेल्थ में थे गुंते थे उस सुबह भी हम वाप के ले गए थे आके फिर ममी को बोला कि मुझे खाने पे उटा ना दुफेर में मैं उट जाओगा पर दुफेर में उटा नहीं डारी तो वैसे उनुक में कोविड पर डाला फिर हम लोग हॉस्पिटल डून रहते हैं एडमिट करनी के लिए तो हम लोगों को चेंबूर में एक हॉस्पिटल मिला था जो प्राइवेट हॉस्पिटल था फिर नेक्स दे आइस्यू में डाला था तो उस सुबह मैं लास मेरे डाड को देखा आइस्यू में हर पाइस थे हुए उनके मुह में और उस दिन पुलिस कंप्लीन हो गया था तो पुलिस आया था इंविस्टेकेशन के लिए पट मैं गड़ पे ने की तो ममी से खुश ताश्च क मैंने देखा एक होल है मेरे डाड के गले में और वो कभी निशान हम लोग ने देखा यह नहीं था तो मुझे डाउट आया था कुछ तो कुछ हो गया था गर पे तो मैं चुपचा बैटी थी क्योंकि मुझे कुछ पता नहीं था तो मैं कुछ बोल भी ले सकते थी तो उस देन फिर दुफेर में उन्लोक ने बोला था हम लोगों को इनफर्म किया कि डाड का सिटूएशन जो है खराब होता जा रहा है तो हम लोग उसको वेंटिलेटर पे डालेंगे तो शांपो फिर उन्लोक ने ट्रांसवर किया है उनको वेंटिलेटर पे और फिर 21 जून 2021 में उनका इंतकाल हो गया मैं पूरी शॉक में थी क्योंकि मैं डाड के साथ बहुत अटाच थी मेरे डाड नहीं थे एक फ्रेंड के जैसे ही थे कुछ भी होता था मैं उनसे शेय कती थी पर ममी का जो भी परिशान उसने किया है मुझे या कुछ फैमिली इशू के लिए मैंने क फैर अब दरख को बोलाई नहीं है कि डाड जो थे बहुत स्ट्रिक है मेरे और एक आवाज पर अगलों के बात सुन ते तो तो ममी के वज़े से मैंने डार को कुछ बोलाई है मैं बादाश के हर कुछ जो मेरे साथ किये उनों लोग ने डाट के टाइम पे भी हॉस्पिटल में थे इतने सीरिस पर ममी के साइट से कोई नहीं आया था पपा के साइट से उनके बच्चे आये थे उनकी बेटी थी पडरीती मिनेज़स और फिर अनके तीसरी नंबर बेटा था जोननी मिनेज़स और उन लोग हमेशा हम लोग लोग साथ ही रहे पर ममी के वझे से कि भीच में बहुत कुछοι प्रॉब्म्स थे कमी भी बच्चे लोग कॉल कर देते हैं पपा के लिए तो ममी कॉल उटाती थी और फिर बोलती थी कि पपा गड़ पे नहीं है पर पपा गड़ भी है तो ऐसा बहुत कुछ प्रॉब्म हो गयता है उन्हों बोलते हैं कि एक सौतन बीवी आती है तो सब कुछ चेंज करते हैं तो वैसे हम लोग के गड़ पे हो गया था कि ममी सौतन थी और बच्चे लोग से मिलने के लिए भी मना करती थी बहुत जगरा होता था अगर डैड़ी बेटे के वा जाते थे मेरा हो फिर आके पुरा तमाशा होता था फाइट सोते थे बहुत कुछ प्रॉब्लम ही तो मैं ह केस था वो कोविट पे लोग ने डाला था तो डैड़ का चेहरा हम लोग को देखने के लिए भी नहीं मिला था उस दन क्यूंकि हम लोग का जो कॉफिन था और पूरा कवर किया था और कवर्मेंट बी-म-सी वाले लोग आयते तो गड़ भी लेके ने आयते तो तो डारेक् में मार्स नहीं बोलते थे तो हम लोग डारेक्ट टीचर्स कॉलनी जो खार में हैं फुदर गए थे फिर आमिलून्स में बोरी लेके आये थे मेरे डारी के पर हम लोग कोई पता नहीं है कि हम लोग के डारी है कॉफिन में क्यूंकि चेहरा देखने के लिए नहीं मिला तो वो टाइम पर हम लोग रो भी नहीं सकते हैं एक अंदर से दूख था कि डारी गुजर गयते हैं एक शौक था क्योंकि मैं हमेशा रोज मेरे डारी को देखती थी और कभी भी बीमार भी पड़ते थे गड़ पर आते ही थे ऑस्पिटल से यह पहला टाइम था कि हस्पिटल से ही डाड उसर गए गड़ पर आये नहीं कि में अंदर से बहुत तूट गई थी ओर टाइम पर फिर एक सारा लगता है एक मा बाप की पीछे रहती है पर ओर टाइम पर डाइरेक फ्यूनरेल से ही ममी जो थी वो अपने फैमली के वा गई थी मैं अकेली गड़ पे थी मैं बहुत रोई उस दिन क्योंकि मैं डाड़ी से बहुत अटाच थी डाड़ी का प्यार जो था बहुत था मुझे तो उस रात मैं पूरी रात जागी थी गर पे मैं सोही नहीं थी पूरी रात मैं रोग गई थी और फिर नेक्स्ट मॉनिंग सुबे ममी आई और फिर एक अलगी एरा था कुछ रोना दोना कुछ नहीं उसके उदासपन कुछ नहीं था उसके चेहरे पे फिर मेरे सब बात कि उसने कि क्या करना है अभी डाड़ी का जो भी गर है या कुछ तो मैंने बोला अभी तो डाड़ी गुजर गए एक दिन भी निवग गए और आप ओ सब पूच रहे हैं कुला हम लोग कुछ भाड़ी तेऄ तो मिरे बड़ी बेहन थी है फिर मेरी आणटी जो छोटी ममी की चोटी बेहन थी रोड़ी को करना है से जब मैं 16 साल की थी तबी से मैं काम करती थी मैंने family को संभाला है मेरे गर को संभाला है क्योंकि हम लोग rented house पे रहते थे तो पूरा rent मैं देती थी और light bill जो था और डैरी पे करते थे क्योंकि उनको rent मितता था हम लोग के महीं के गर से तो मैंने मन में सवाल आया था कि इन लोग क्यों पूछ रहे मुझे यह सब कि मैंने माबाब को क्या किया है फिर ऐसे सब लोग बोलते गए कुछ ना तो कुछ फिर मेरी ममी बोल रही है कि तू कौन है मैं पैचानती नहीं एक हो ताइम पे मैं तो लगता है उन लोग ने पहल किया था एक दिन पहले कि क्या-क्या बात करना है और कैसा करना है तो मेरी ममी बोल रहे मुझे कि तू कौन है मैं जानती नहीं हूँ मैं ओ टाइम पे 24 यॉर्स की थी तो 24 यॉर्स इतने कम है एक इंसान को जानने के लिए कि मैं कौन हूँ और आपने ही तो खुब मुझे ए और फिर 24 यॉर्स के बाद आप मुझे बोल रहे कि मैं कौन हूँ तो ओ टाइम पर मैंने कुछ नहीं बोला हूं लोग आग्यूमेंट्स कर रहे हैं फिर मेरी बड़ी बेंच होती हूं मेरे आंग पर आई कि हम लोग कुछ नहीं देंगे तेरे लिए तू कौन है हम लोग प लोग देंगे या कुछ भी एक प्रूफ पेपर प्रूफ होता है और मैं एड्व्ट हो गई थी एक लोग के तूथ ऐसे घौद के लिए तो लॉग के तरू इसे इसे ही गऊले हैं तो अगर इक पेपर्स आते हैं एडॉस दिन पहले पपा गुजर रहे, नेक्स डे आप लोग प्रॉपर्टी और पैसे के लिए जगरा कर रहे हैं, ऐसा फ़रामली होता है, मैंने पहले बार ऐसे देखा था, तो मैं कुछ नहीं बोल सकती हो टाइम पर, मैं वैसे फिर मैंने ममी को पूछा, क्या करना है इसके बाद, तो ममी ने फिर डिमान किया, कि अगर मेरे साथ रहना है, तो तिरे को 20,000 मैने का देना पड़ेगा, लाइट बिल जो है, पे करना पड़ेगा, तो मैंने सोचा, कि अगर यह है, मैं एक बेटी हूँ, एक काम वाली भाई, या कुछ नहीं है, कि आप लोग का सब कुछ उटा सकती हो, कि मेरे हिमत है, मैं बड़ी हितना भी नहीं हो गई थी, ओ टाइम पे, कि हर कुछ कर सकती हूँ, और ऐसे नहीं है थी, कि मेरे ममी के लिए इंकम नहीं था, क्योंकि हम लोग का दो गर्था मही में, एक बेटे के नाम पे था, जिसन बेटे के नाम पे, और एक पपा के नाम पे तो ममी बोलती थी, डिमांड किये, तो फिर सब लोग में बोलते है, क्यों रखना है उसको, उसको जाने तो नहीं हो रहेगी अपने खुद के दम से, तो फिर मैंने कदम लिये कि मैं अलग जाएगी, उन लोग ने बोला था कि तिरे लिए ये गड़ बंद है आज से, तो फिर मैंने वैसे भी तयारी किये एक दिन में, फिर मैंने गर देगा रेंड पे बोलेगी वैसमें, योगी नगर, तो उदर मैं शिफ्ट हो गई थी रेंड पे, पर मैं ये व्लोग के तुरू से बोलना चाहती हूँ, कि एक लड़की को इतना परेशन भी मत करो गाईस, कि इतना परेशन हो गई, कि अपने माख जिन्दा रहके भी ऐसा लगता है कि मेरे लिए मर चुकी है, तो मैं शिफ्ट हो गई थी बोलेगी वैसमें, और मैं काम पे बीचाती थी, तो नाइट शिफ्ट करती थी, फर्सोस में काम करती थी, तो मैं बहुत सारा प्रॉब्रम हो क्या दोगा था, क्योंकि पपा गुज़र गय थे, मुझे हर दो-दो दिन में सपना परते थे पपा के लिए, क्योंकि पपा बहुत अटाच थे मेरे और बहुत प्यार करते थे, तो हमेशा सपना में ही आते थे उनको, फिर वैसा मेरा जो ठींकिंग प्रॉसेस था वो राए होते गया क्योंकि मैं कैसी बहुत इनोसेंट और सौफ हार्टेट की लड़की हूँ तो मुझे दिल पे बहुत लगता है और मैं किसको कुछ बोलती नहीं हूँ मैं अंदर भी रखके रखके फिर मेरे कोई प्रॉब्लम देता है तो वैसे फिर मेरा प्रॉब्लम जो था, वापस डिप्रेशन का प्रॉब्लम वापस आ गया मुझे एक्टाइकश आते थे राथ को, क्यों कि मैं अकेली रहती थी गर पे और ऐसा लगता था कि गर मुझे खाएगा और ऐसा लगता था कि एक चार दिवार के बीच में मैं अखेली पड़ी हूँ बंद गर पे तो ओ टाइम पे डिप्रेशन इतना बढ़ गया था कि रोज मैं गोली लेती ती, सत्तर, असी गोली और फिर सो जाती थी लोगों को पता नहीं था मेरा प्रॉब्लम्स क्या है मैं किदर हूँ मैं तीन साल ऐसी गुजर गए किसको पता नहीं था मैं किदर हूँ किदर रहती हूँ, जो भी है, मैं किसे से बात भी ने की, मैं हमेशा बैंडरा जाती थी, क्योंकि हम लोगा जो काम था, सलोन का काम, वो बैंडरा में ही था, आंतोन का, तो मैं हमेशा मेरे, तो मैं हमेशा बैंडरा से ही गुजरती थी, मेरे बजारोर की गलियों से, मैंने, मे मैं पर भी मैंने उनको पताया नहीं था साच कि मैं किदर रहती हूँ, मैंने रॉंग एड्रेस दिया था उनको, पर फिर उसके बाद मेरा दिन ऐसे ही गुजर गया थीन साल ममी के बिना, एक दूख लगता था कि ममी रहके भी मेरे पास नहीं है, क्योंकि मैं बच्पन से लेक 24 तलग जो मैं मेरा ममी के घर पे घुजर गया है, मैं रहती तीन नहीं थी ममी के बिना, मैं छुटी के लिए भी जाती थी, मेरे आटवी के बाद, या कुछ स्कूल की छुटी के लिए, दो दिन में वापस आती थी, क्योंकि घर का याद आता है, मैं कभी इतना लॉंग टा जो है, मैं अकेली रहती हूँ, एक अंदर से खाता है मुझे क्यों ऐसा होता है, किसके जिंदीगी में, हम लोग होते हैं, हर किसी के प्रॉब्लम्स होते हैं, हर किसी के जिंदीगी में प्रॉब्लम्स होते हैं, पर हम लोग अपने हाप को ब्लेम करते हैं, क्यों मेरे साथ ह होता है तो वैसे दिन गुजर गए मैं बिमार होते गई है फिर मुझे एक दिन जो था मैं फ्रिच के बाब मैं गिर गए ती और पता नहीं चला था किसको भी तो आंतोन के पास शाविता ओं काम से आया था तो उसने इंदलजा खोला और मुझे देखा थी मैं प्रेयोश आट एक हास्पितल लेके गए तो फिर उदर बहुत सारा प्रोव्ममस आता है मुझे तो मैं एड्मेटड हो गई तो एसा नहीं था कि मुझे पता नहीं था किसमें मेरा सोन जो था मेरा कॉल चोड यह मुझे सब कुछ पता है किसने लिया है किसके पास है सब कुछ पता है पर मैंने किसको आज तक कुछ बोला नहीं है क्योंकि देखो बगवान इतना दुनिया बनाया है उनको पता है कब उनको punishment देना है और मैं कोई नहीं होती। उनको punishment देके, उनको कुछ फाइदा नहीं होगा, उनलोग एक साल, दो साल जेल में रहेंगे, या complaint, F.I.R. में करीगी, तो complaint होगा, पर उनलोग का जिन्दीगी जो है न, वो बाद में उनको पता चलेगा, क्योंकि उनलोग का भी औलाथ है, उनलोग के भी दो बच्चे है, उ जो दिन थे, इतना बर गया था कि मैं पागल होती थी गड़ पे, मुझे पता नहीं चलता था मैं क्या खरती हूँ, उसके लिए फिर मैंने बं किया था भाद जानी के लिए, क्योंकि मेरा डिप्रेशिन का प्रॉब्रम ऐसा होता था कि मैं ग्राउड देखती हूँ, तो मै मेरा अंदर के शरीफ के अंदर पूरा ड्रम भाद था क्योंकि 60-70 टाबलेट्स मैं लेती थी और ऐसे भी नहीं है, इसे भी नहीं है, प्रॉब्रम टाबलेट्स नहीं थे, अगर आपको पता है डोलो, डोलो एक पेंट की लग है, तो मैं वो डोलो एक लेते हैं, तो हम लो प्रेशन जो था बहुत बढ़ गया था, तो डोक्टर ने मुझे थेरपी दिया था, फिर उसके बाद मुझे दवा दिया, बहुत स्ट्रॉंग स्ट्रॉंग दवा थे, क्योंकि मैं वो टाइम पे ट्राइका 0.5 लेती थी, फिर मेरे स्लीव के लिए टाबलिक्स लेते थे, डोक्टर ने ही दिया था, और फिर मेरे माइन के लिए कूलिंग और काम होने के लिए ओ दवा लेती थी, फिर ऐसे तीन मैंने कहें, मुझे नॉर्मल जिंदगी जीनी के लिए, फिर बहुत प्रोब्लम्स आ गयते हैं, क्योंकि मेरे लव लाइव जिंदगी में भी मैं आंत 2020 में मिलेते हैं, और फिर हम लोगों को अभी सारे तीन साल हो गये, लव जिंदगी में भी बहुत सारा प्रोब्लम्स अबसें डाउन हो गयते हैं, अभी मैं बोलना नहीं चाहती हूँ, एक टाइम आएगा, मैं जरूर को लोई की, क्योंकि मेरी जिंदगी पूरा चेंज हो क्योंकि माबाप की गर पर बहुत सारा प्रोब्लम्स दें, फिर ये जिंदगी में भी प्रोब्लम्स आये, बहुत कुछ आये, ऐसा लगा कि मुझे कोई चेह नहीं है अपने जिंदगी में जीने के लिए, अगर ऐसी जिंदीकी गुजरनी है, तो नहीं चेह कोई भी, मैं मेरी खुश हूँ, पर कैसे भी दिन गए, गुजर गए, मैं स्ट्रॉम होते गई, और ऐसे नहीं है कि मैं कमजोर हूँ, मैं बहुत स्ट्रॉम हूँ, मैं कितने बार कीरी हूँ, उतनी बार वापस उपी हूँ, खोड़ा टाइम लगाया है, मैं डिप्रेशन में भी चले ग पर है, मेरे पपा के आशरवाद है मेरे पास, क्योंकि वो मुझे बहुत चाते थे, तो अभी भी मुझे ओ दिन याद है, लास्ट यार जो मुझे डीड भी याद है, 22 जून 2023, मुझे इशांक को कॉल आया था ममी के नंबर से, तो मैंने आंसर किये, ममी उस दिन बहुत रो ममी को अचली पता चला कि मैं हर वेनेस्दे चर्च जाती हूँ, महीन चर्च तो मैं बहुत सालों से जाती थी, मतलब जब मैं साइडल में काम पे लगई थी, ओ टाइम से मदर मेरे ने बहुत मुझे संभाला है, जो भी प्रोब्म्स थे, उनके पास जाती थी, हर प्रोब् मैं ने बोला था कि हम लोग हमेशा आते हैं महीन चर्च पर तो मिलती नहीं है, तो वैसे फिर मुझे पता चला कि वो खुल्ला में रहती है, वो टाइम पे बांटा में रहती थी, उसमें शिप किया था उसके गर, क्योंकि गॉर्मदर ने बोला था कि इदर जगा अचा है और तो अमनों के सापी रहेगी, तो उसमें खुद का घर भड़ी ला था कुल्ला में, तो मुझे बोला था कि यह यह एडरस है, मुझे आपके लेके जाना है, मुझे तेर से मिनना है, तो मैंने सोचा था चलो, अभी तो बदल गई होईगी मेरी मेरी, अभी हो जाएगी मे गण धुदा मैं अख़री गुजर गए ती तो मैं कुछ बँगे थी, मैं खुशी से गई थी, उसको लेने के ने, हर कुछ मैं कप्रा लेके आई थी चप्पल लेके आई थी, तो कही थी मैं वह बहुत होई उस दिन तो मुझे बोज़े अभी क्या भी मुझे अपने गर पे लेके चाहँ मैं तेरे साथ ही रहना चाहती तो मैं लेकर आई थी मेरे गर पे मीरा रोन बहुत खुशी से रह रह रही थी तो एक पूरा मैने वह मेरे पास ही रह गई फिर उसको कुछ प्रॉब्लम्स थे उसके पैर में बहुत अरग होता तो मैंने उनको बोला कि मेरा जो मदल लौ है और डॉक्टर के पास चाहती हो बहुत अच्छा है आज हो चेक अप करने के लिए तो हम लोग चेक करेंगे हम लो चेक अप के लिए वापस आना है तो हम लोग गई थे चेक अप के लिए वापस टेस्ट किये हैं अग्वान का इतना शुकर है कि डाइबिटी पूला तरीकर से इक गया है रिकोस पूल था डाइबिटी पूला कंप्रेटली छेया हो गया था उनका, तो एक मेड़िकल हो गया था, ओ मेरे हातों से मैंने सब कुछ किया जो में से हो पाया पर उनका डाइबरी चला गया फिर ओ कैसी मैं जाते थी कभी भी बैन रखे वा तो मैं उनको गड़ पे छोड़ती थी तो उनको टीवी देखने के लिए बहुत आपता तो नहीं आती थी ओ तो मैं जाती थी बैन रहा तो एक ट और चालू था तो वह आई भाग भाग के और बोले मैं बातरूम में ना रही थी मैंने बोला ठीक है दिन गुजर गए फिर एक दिन मैं काम कर रही थी गड़ बैलकनी को दो रही थी तो मेरी गौर्मदर का कॉल आया तो बाग के कॉल लिये ममी ने और बातरूम में जाके ब करना है मैंने तो मना नहीं किसी से बात करनी के लिए या कुछ अपना आंटी का फोन आता है या कुछ फोन बात करो पर मेरे से तो करो जो भी है तो वह बातरूम में जाते थी किसका भी कॉल आता था आंटी का या गौर्ड मदर का या बैंड का वह बैटरूम में जाते बात तो मुझे डाउट आया, कोई तो प्लानिंग हो रहा है, तो फिर उसके बाद, एक दिन मुझे बोल रहे हैं, कि मुझे गर पर जाना है, मेरा सामान जो है, और मुझे लेके आना इधर, तो मैंने बोला, खीक है, अगर गर पर ही जाना है, मैं शाम को जा रही हूं, बैन रहा, मेरे साथ आठा जाना आपको छोटी उधार जोभी सामान हैं लेगाए आना मेरे साथ कर पे वापस क्यों ट्रें से या बस से जाना है मैं कारी से जा रही हूं एक तो मेरे साथ ही आना मुझे लगा था कि यह कुछ प्लानी नहीं था का सवरों के हा लोगा कुछ फ्लान था प्लानिंग पहले से ही पुडा किया है क्योंकि जब मुझे बोला था पेपर साइन करनेटे ले वह टाम पर मुझे ड़ाउट आया था तो मैंने पेपर भी साइन के है पर जब ओं जा रही थी गाल पे तो बहुत थि अनों से लोग आपब हुअ है दूर है को है ? तो उदर ही रहना आपको उदर ही रो तो वैसी ओच चले गई तो सोना मेरे पास ही था तो चले गई तो मुझे कॉल नहीं आया मैंने उनको बोला भी था आप पहुचेंगे गर पे मुझे कॉल करना तो घर पे पहुचें मुझे कॉल ही नहीं किया तो फिर उसके पास फिर ने तो नेक्स डे, उन लोग साथ में आये, कितने छे जन, छे अड़ते थे, और उसमें मेरी बड़ी वाली बैंड थी, चोटी वाली आंटी थी, गौड मदर थी, ने गौड मदर नहीं थी, गौड मदर थी, बहू थी, वैसे आये, और मेरे भाई जो रहता है, पपा के लड़का जो रहता है, मीरा रोड में, उनको भी पुलिस टेशन में बुलाया, और फिर उन लोग पुलिस लेके मेरे गड़ पे पहुच है, तो मैं अचली मेरे ससुलाल में थी, कुछ फंक्शन था, तो मैं उधर थी, और मैं जस आई उपर, चेंज करने के लिए, कि हम लोगो शाम क पुलिस लेके खड़े, तो फिर जो पुलिस को बोल रहे है, यही है, यही है, यही लड़की है, जो सोना लेके भाग गई है, तो मैंने सोचा, सोना लेके भाग गई, सोना तो मेरे पास ही रखा है, मैंने भाग के लेके या कुछ लेके नहीं आई हूँ, तो मैंने ऐसा एक हम लोग ने पेपर साइन किये तो मेरा एक responsibility होता है कि सोना मेरे पैस है तो मैं ही hand over करेंगी ना उनके family के लिए तो मैंने बोला कि अगर आपको चेये सोना मैं अभी क्या भी देगी तो मैंने मेरा दर्वाजा खोला और सोना दिया तो उम लोग पहला चेक करें क्या क्या है क्या कुछ चोरी ने किया या कुछ तो फिर वैसा मुझे भी investigation के लिए police station लेकर गए ते मेरा police station तो मैं गई फिर मेरे को हम बोल रहे कि यह कौन है हम लोग पैचानत है नहीं है उम लोग ने आंटी को लेके गई और फिर हम लोग को भ पूछा तो ममी ने बोला कि हां यह मेरी बेटी है और यह मतलब adopted बेटी है पटो तीन साल से मेरे साथ नहीं रहे तो ऐसा तो फिर मेरा जो भी पेबर्स थे मैंने उस ताम पे मैंने ममी से भी किये क्योंकि एक रूफ होता है कि मैं उनकी बेटी हूँ क्योंकि पपा का विल नहीं चलता है देट के बाद तो ममी का विल जो था है मेरे पास मुझे मेरा रोड पुलिस्टेशन लेके गए थे कस्टेडी के लिए इंवस्टेकेशन के लिए तो मैंने सब कुछ पेपर्स किये थे बो टैम पे क्योंकि जब मैं तीन साल पहले मैं बैनर के गज से निकली तो मैंने F.I.R. किया था मेरे सब रिष्टदार के जो भी उन लोग थे वो मीटिंग एक दिन पहले उन लोग के सब के नाम लिखा था कि उन लोग मेरे को सधार है और 24 यर्स के बाद मुझे बोलते है कि अब कौन है मैं पहचानते नहीं हूँ तो उसके बाद मुझे मेरा पुले स्टेशन से रिलीज किये तो मैं बोलना चाहती हूँ अगर आप किसका घर परबाद करना चाहते हो क्यों सिफ पैसे के लिए या प्रॉपेटी के लिए आप लोग खूच रहेंगे ज़रूर आप लोग पैसे से खेलेंगे या पैसे से बहुत कुछ लेंगे मेरा जो 25 लाग आप फिर और एक गर है जो अल्मोस 40 लाग आएगा ठीक है आप लोग करोण में पैसे लेंगे मेरे ममी से के तुरू से पर आप लोग क्या सोचते हैं कि जिन्दीगी इतनी बड़ी है कि आप लोग खुशी से जिन्दीगी निकाल सकते हैं आप लोग के भी बच्चे हैं आप लोग के भी बच्चे बड़े हो रहे एक ना तो देन लोग भी बताएंगे आप लोग को मैंने क्या आप लोग का बिगारा है या कुछ घलत किया आप लोग के साथ कि मैंने हमेशा मेरी जो बड़ी बैन है उसके साथ हमेशा हर कुश मैंने शेय किया था उनके बच में चोटी बैंड रहे के वी मैंने सब कुछ किया तो ना भी आने के लिए आ गई थी तो हम लोग का जो गर है महीं का गर तो ममी ने पूरा पैसा पूरा साल का पैसा लिया था रेंड का पैसा तो कुछ सतर हजार खुछ था बैंड के अपन में उसके और बाकी के पैसे आंटी कुकि और बैटे के नाम पे रखा है क्योंकि मेरी ममी का पैसा है तो आप लोग आपके नाम पर क्यों डाल était मामी के अपन टो हो हुआ इतना भी अखर नहीं है क्या मैशा तो सिफ आप लोग ममी को रख रहे है कि आप लोग को पैसा मिलेगा प्रॉपेटई मिलेगा गा जब मेरा दिन आईगा ना मैं बोलने लगी और मैं खड़ी रही अपनी राइटस के लिए क Dunka क्योंकि मेरे पास हर कुछ पेपरस है आप लोगों को पेपरस करेंगे या कुछ भी करेंगे आप लोगों कुछ नहीं किसमा रहा है क्वाला क्योंकि मेरे पपा ने पेपर्स किया मेरा एडॉप्शिन पेपर्स है मेरे पास मेरे ममी का विल पेपर्स है मेरे पास तो आप लोग कुछ ने कर सकते हैं उनका डाइवरी जो था 7.38 बढ़ गया था वो टाइम पे तो डॉक्रिम ने सीधा सीधा बोला कि आंटी कभी दवाई लिया ही नहीं है उसके लिए इतना बड़ा है गाइस ऐसा मत सताओ मेरे ममी को अगर आप रख नहीं सकते हो सिफ पैसे के लिए या प्रॉपरिटी के दिल खतम ने कर सकते हैं ऐसा मत करो मेरे फामिली को बोलना चाहती हूँ मैंने क्या आप लोग का बेगाड़ा है या क्या मैंने ऐसा कुछ बोला है आप लोग के लिए कि मैं इतनी बुरी हो गई आप लोग के लिए हां मैंने हमेशा सब को मिल जूल के रखा है मेरे बड़ी जो है उनके twins बच्चे थे उनों को समभाला है बड़े भी होते गए हमें हमेशा उनों को छुपी पर लेके जाती थी मैंने हर कुछ आप लोग के साथ किये हर बात शेय किये अपनी बड़ी बेंट सोच के मैंने मेरे problems बता है तो अपनी मेरे कमजोरी का फाइदा लिया क्योंकि ममी हमेशा उतके मतने को हर कुछ बही थी मतले हैं हर कुछ शेय कर Tthe तो मुझे हमेशा नीचाई दिkkHYा या थी मैं भूरी हूं मैं इसी हूं मैं वैसी हूं ही हर मं drip हे हाउ कर मामी बोलती है हर मंश बयाजिक अक है ठीक है पर अपना मा का प्यार जो रहता है अप लोग ऐसा करोगे तो आपको क्या पता चलता है कि आपको सब कुछ मलेगा नहीं गाइस ऐसा नहीं है एक time आएगा जब में खड़ी रहेगी मेरे rights कि रहे क्योंकि मैं एक बेटी हूँ, मैं adopted हूँ, जो भी हूँ, पर मैं law के तुरू से adopted थी, तो मैं एक बेटी हूँ और अभी भी हूँ, तो जब time आएगा मैं ज़रूर खड़ी रहेगी, मुझे court में भी जगणना पढ़ेगा, मेरे राइट के लिए मैं खड़ी रही अपने लिए और मेरे हर पेपर्स है आप लोग को लगता है पेपर्स नहीं है गाइस प्रूफ पेपर्स पर ही पता चलता है लोग में और कोप में पेपर्स ही चलते है मुझ से कुछ लगता है कि आप लोग से बोलेंगे कि यह कौन है ह कि हम लोग पेचानते मिल यह कुछ तो वह नहीं चलेगा chiद आज के तारीक में में लोई चलता है एक पेपर्स ही चलते है और मेरे सब कुछ पेपर्स मेरे साथ ही हो गर के papers भी मेरे पास ही है, आप लोग papers भी बनाइंगे, कुछ नहीं होईगा, ज़रूर कुछ नहीं होईगा, पर मैं बोलना चाहती हूं कि आप लोग का भी दिन आएगे, ज़रूर, क्योंकि आप लोग ने बहुत सताया मुझे, बहुत तकलिफ दिया है, पर मैंने किसको कु जोचीगी या कर स करेगी लिए बगवान बी जिंदा है बगवान हर किसी का हिसाब लेगा और दुनिया इतनी भी बड़ी नहीं है कि आप लोग बच सकते हो तो एक दिन आप लोगा भी आएगा रोने का ज़रूर आएगा अप लोग के भी बच्छे हैं आप लोग के भी बच में जो को सॉ país करना है तो मुझे कॉंटक्त करना रहा मेरे मइ стала पढ़ना है ये कुछ भी आज तरक मेरे दिन में हमेशा जिन्दा है जो भी मुपर कॉन में बोला गया है और मुझे भी पता है कौन बोलता है क्स का पर क्या है हर कुछ सवल हैं मेरे पास यह सब सुलिओ एक जब टाइम आएगा मैं ज़या है ज़रूर पोल डेगी और यह नहीं हम इयो है यह टाइम जरूर आएगा, आप लोग याद रखों, यह मेरा वादा है